जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का व्रत रखा जाता है। मान्यता है कि महाशिवरात्रि पर जो शिव भक्त व्रत एवं उपवास रखते हुए दिन भर शिव भक्ति में लीन रहते हैं, भोलेनाथ उसकी समस्त मनोकामनाओं को शीघ्र ही पूरा कर देते हैं। साथ ही उसे सुख और सौभाग्य की भी प्राप्ति होती है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि साल 2024 में महाशिवरात्रि का व्रत किस दिन रखा जाएगा और इस दिन कौन-कौन से शुभ संयोग बन रहे हैं। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि के दिन निशिता काल पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और चारों पहर की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। साथ ही बताऊंगी कि महाशिवरात्रि का व्रत आपको किस शुभ समय पर खोलना चाहिए। इसके अलावा आपको इस दिन ऐसी कौन सी पांच गलतियां हैं जो भूल कर भी नहीं करनी है, अन्यथा आपका व्रत खंडित हो सकता है। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, इस साल महाशिवरात्रि का व्रत 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। इसके साथ ही इस दिन कई दुर्लभ संयोग भी बन रहे हैं। इस बार महाशिवरात्रि और शुक्र प्रदोष व्रत का संयोग एक साथ बन रहा है, इसीलिए ये व्रत सौभाग्य और सुख समृद्धि प्रदान करने वाला होगा। प्रदोष व्रत के अलावा इस दिन और भी कई दुर्लभ योग बन रहे हैं। इस बार महाशिवरात्रि वाले दिन शिव योग और सर्वार्थ सिद्धि योग और चतुर्ग्रही योग का संयोग बन रहा है। ऐसे में इस दिन की गई भगवान शिव की पूजा कई गुना फल प्रदान करेगी। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा और व्रत करने का विशेष महत्व है। मान्यता के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव लिंग के रूप में प्रकट हुए थे। इसके अलावा इस दिन भगवान शिव जी का विवाह माता पार्वती जी के साथ हुआ था। आपको बता दें कि महाशिवरात्रि पर कुंवारी कन्याएं यदि पूरे दिन उपवास रखकर शिव आराधना में लीन रहती हैं तो भोलेनाथ की कृपा से उन्हें सुयोग वर की प्राप्ति होती है। वहीं सुहागिन महिलाओं को इस दिन शिव पार्वती की पूजा करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग का जलाभिषेक और रुद्राभिषेक करने से सभी प्रकार के सुख और मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। वैसे तो महाशिवरात्रि पर दिन भर भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना की जाती है, लेकिन महाशिवरात्रि के दिन रात्रि में पूजा करने का विशेष महत्व है। शिवरात्रि पूजा रात में एक या चार बार की जा सकती है। पूरी रात की अवधि को चार प्रहरों में बांटा गया है, इसीलिए हो सके तो आप रात्रि के चारों प्रहर में भगवान शिव जी की पूजा करें। इससे आपको पूजा का कई गुना लाभ प्राप्त होगा।
व्रती को महाशिवरात्रि के दिन प्रातःकाल जल्दी उठना चाहिए। फिर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण कर पूजा एवं व्रत का संकल्प लेना चाहिए। फिर अपने घर के पास के किसी शिव मंदिर जाएं या घर पर ही शिवलिंग है या घर पर आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके भी पूजा कर सकते हैं। अब आप शिवलिंग का जलाभिषेक करें। इसके बाद भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक करें। आप दूध, दही, घी, शहद, शक्कर से अभिषेक करें। फिर गंगा जल या शुद्ध जल से अभिषेक करें। तत्पश्चात सफ़ेद चंदन का तिलक करें। इसके बाद आप शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा, आंकड़े का फूल, भांग, समीपत्र, सफ़ेद फूल, भस्म आदि चढ़ाएं। धूप और दीपक जलाएं। अब भगवान शिव को फल व मिष्ठान का भोग लगाएं। इसके बाद वहीं बैठकर एक माला ओम नमः शिवाय का अवश्य करें। शिव चालीसा, शिवाष्टक, रुद्राष्टक का पाठ भी कर सकते हैं। दोस्तों, आप इस दिन पूरे शिव परिवार का पूजन करें। फिर शिव जी की आरती करके पूजा को संपन्न करें। अब शिव पूजा करने के बाद आप फलाहार करके अपने पूरे दिन का व्रत करें। फिर शाम के समय भी शिव जी को भोग लगाकर आरती अवश्य करें। इसके बाद हो सके तो रात्रि जागरण कर भजन कीर्तन करें। फिर अगले दिन सुबह पुनः स्नान करके शिव पूजा कर किसी ब्राह्मण को भोजन कराकर दान दक्षिणा देने के बाद ही अपना व्रत खोलें। दोस्तों, महाशिवरात्रि के व्रत में आपको कुछ गलतियां भूल कर भी नहीं करनी चाहिए, अन्यथा आपका व्रत खंडित हो सकता है। ध्यान रखें कि आपको महाशिवरात्रि के दिन भूल कर भी अन्न का सेवन नहीं करना है। इस दिन दाल, चावल, गेहूं आदि का सेवन ना करें, अन्यथा आपका व्रत खंडित हो सकता है। इसके अलावा इस बात का भी ध्यान रहे कि shivratri के दिन आपको काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। इस दिन आप हल्के रंग के सफ़ेद, पिंक कलर के कपड़े पहन सकते हैं। इसके अलावा जब भी शिवलिंग पर दूध से अभिषेक करें तो ध्यान रखें कि दूध तांबे के लोटे से न चढ़ाएं। तांबे के लोटे में दूध अशुद्ध हो जाता है, तो आप ये गलती ना करें। इसके अलावा shivratri के दिन व्रती को अपने मन को शांत रखना चाहिए। इस दिन क्रोध और अहंकार से दूर रहें। इस दिन कोई भी गलत कार्य न करें और shivratri के दिन भूल कर भी घर का कोई भी सदस्य मांस मदिरा का सेवन न करे। इसके अलावा हो सके तो महाशिवरात्रि की रात को भजन कीर्तन करके रात्रि जागरण करना चाहिए। चलिए जानते हैं कि महाशिवरात्रि के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहने वाला है।
दोस्तों, इस बार चतुर्दशी तिथि की शुरुआत 8 मार्च 2024 की रात नौ बजकर सत्तावन मिनट पर हो रही है और चतुर्दशी तिथि की समाप्ति 9 मार्च 2024 की शाम को छः बजकर सत्रह मिनट पर हो जाएगी। आपको बता दें कि महाशिवरात्रि का व्रत निशिता काल व्यापनी चतुर्दशी तिथि में रखा जाता है, इसीलिए इस बार महाशिवरात्रि का व्रत 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा और इस दिन निशिता काल पूजा का समय 8 मार्च की रात बारह बजकर सात मिनट से लेकर रात बारह बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि उनचास मिनट की है और shivratri के दिन व्रत खोलने का शुभ समय 9 मार्च 2024 की सुबह छः बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट के बीच किया जाएगा। और अब जानते हैं shivratri के दिन रात्रि के चार पहर की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। दोस्तों, रात्रि के प्रथम पहर में पूजा का शुभ समय शाम छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर रात नौ बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। रात्रि के द्वितीय पहर में पूजा का समय रात नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर रात बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। रात्रि के तृतीय पहर में पूजा का समय रात बारह बजकर इकतीस मिनट से लेकर प्रातःकाल तीन बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। रात्रि के चतुर्थ पहर में पूजा का समय प्रातःकाल तीन बजकर चौंतीस मिनट से लेकर प्रातःकाल छः बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।